हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के बारे में आप टेट जानें सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ ये जो कल जैनब का सारा सारी जो स्टोरी लोगों के सामने आई है एक एपीए सुई थी जो सारी कौम को धचका लगा और सारी कौम ने फैसला किया कि हमने अब दैश्ट गर्दी का मिल के मकाबला करना है और आप तब से देख लें कि कंसेंसस बना ओल पार्टीज कानफरंस हुई फैसला किया सारी कौम ने कि हमने अब ये देश्चत गर्दों को किसी किसम ना गुड बैड तालिबान खतम करना और सारी कौम ने एक रेजलूशन पास की नेशनल एक्शन प्लैन बनाया ये जो जैनब का इंसरेंट हुआ है इस से एक तो अवाम में एक एसा एक गम गया है एक तकलीफ गया है जो मैंने और एपिएस के बाद ये पहली दफ़ा उसके बाद ये देखा इतना लेकिन खास तोर पे जो माबाप हैं जिनके बच्चे हैं मेरे खाल में जो उनको तकलीफ हुई है इसकी क्योंकि वो एक दम जब ये उस बच्ची की तस्वीर कोई देखता है तो एक दम ख्याल आता है अपने बच्चों का और उसका एक बड़ी यानि मुश्कल है बताना कि लोगों का रियक्शन कैसी आए मेरे उपर जो रियक्शन आ रहा है तो मेरे इसकी अब्जर्वेशन ये हैं कि ये नहीं कि बाकी मुलकों में ऐसे क्राइम्स नहीं होते सारी दुनिया में मुलकों में बड़ी बड़े बुरे हर किसम के बच्चों से भी होते हैं बड़ों से भी जल्म होता है क्राइम होती हैं लोगों पर तशद्द किया जाता है बच्चे उठा लिये जाते हैं लेकिन जो महजब महाश्रा होता है वो हमेशा हमेशा वो तै कर लेता है कि ऐसे मौके ऐसे वाके आगे से नहीं होंगे उस टेपस उठाता है उनके लिए जब भी जब जिस तरह एपिएस हुआ तो उसके बाद एक फैसला किया कौम ने पार्टी सारी कटी हुई सबने मिलके एक फैसला किया और फिर उसके बाद आप देखें कि एक मुकाबल है यानि ये तो हो गया ना इंसिडन्ट क्या आगे भी लोगों की बचियां सेफ रहने के लिए हमारे पास कोई हैं हमारे पास कोई हमने कोई आप सिस्टम बनाएंगे तो मैं सबसे पहले इसकी जो एनैलिसिस मैं करना चाहता हूँ वो ये कि जो लोगों का रियाक्शन आया कल शाम को जो अवाम ने रियाक्ट किया शाम को जो गर्मन्ट की बिल्डिंग्स को अटैक किया जो लोग निकले और जो पलीस ने किया जब लोग निकले और जो तीन लोगों को गोलिया मारी और सारी वो फिर टीवी के सामने जब मारी तो लोगों का रियाक्शन ये था जो जैनब के बाप का रियक्शन था उन्होंने का पुलीस से हमें नहीं इनसाफ मिलेगा उन्होंने का पंजाब गर्मन्ट से नहीं मिलेगा उन्होंने का आर्मी चीफ हमें इनसाफ दे उन्होंने का चीफ जस्टिस हमें इनसाफ दे इसका मतलब कि लोगों करेंगा शिया जो इत्माद है गर्मन्मन्ट पे और पुलीस पे वो जीरो है लोगों को इत्माद ही खत्म हो गया है और क्यों खत्म हुआ है मैं आज ये बात करना चाहता हूं ढ़ते हैं खत्म इसलिए हुआ है कि पुलीस को तबाह किया गया है मैं आज सबसे कहूंगा जो आज सहाफी है थोड़ी सी रिसर्च कर ले कि नाइटीन नाइटी टू नाइटी थ्री में आई जी अबास खान ने एक रिपोर्ट दी थी लोहर हाई कोट को लोहर हाई कोट ने वो उस वकद वो आई जी थें उनसे रिपोर्ट मांगी कि ये बताएं कि ये पुलीस करप्ट क्यों है इतनी वो रिपोर्ट आई जी अबास खान की अभी भी अवेलेबल है उस रिपोर्ट के अंदर तीन चीज़ उन्होंने उस पे तीन चीज़े मेरे खान में अठारवे सफ़े में थी उन्होंने सबसे पहले का कि ये नवाज श्रीफ और शबास श्रीफ के जमाने में पुलीस के अंदर भरतियां मेरिट के बगार हुई नहीं सफारशी बरतिय किये गए पहली चीज़ दूसरी चीज़ उस रिपोर्ट ने का कि लोगों से पैसे लेके पुलीस में बरतिया गया रिश्वत लेके पुलीस वालों को बरतिया गया और जो तीसरी फाइंडिंग थी वो जो सबसे शरमनाग कि मुझरिमों को पुलीस में भरती किया गया मुझरिम जो थे जिनके पास क्रिमिनल रैकॉर्ड से उनको पुलीस में डाला गया ये क्यों किया गया ये इसलिए नहीं किया गया कि इनको एक पुलीस फॉर्स चाहिए थी जो लोगों की हफाज़त करें ये इसलिए थी कि ये पुलीस फॉर्स वो होनी चाहिए थी जो शरीफ खानदान की हो जो इनका हर अच्छा बुरा काम करें इन्होंने पुलीस को तबाह इस तरह किया है कि पुलीस बजाए कानून के कानून पे चार के काम करें पुलीस वो काम करें जो ये हुकम दें उसको मौडल टाउन का जो केस हुआ है सारी कौम ने टीवी के उपर देखा पुलीस गोल्या मार रही थी, को सारी कौम देख रही थी, सो लोगों को गोल्या मारी, चौदार लोगों को कतल किया, चार साल होने वाले हैं अभी तक वो सड़कों पे फिर रहे हैं लोग जी हमें इनसाफ चाहिए जो ये पलीस वाला जिमेदार था या कसूर में यही पलीस वाला था दोजार चौदा में फैसलाबाद में जब फिर टीवी पे लोगों ने देखा कि डीपियो था पलीस टीवी पे लोग देख रहे हैं अब फुटिज भी होगी पलीस वाला साथ कड़ा है और वो सीधा गोली मार रहा है लोगों को जिदर उन्होंने हक नवाज को हमारे पी टी गोलियों मार रही है और वो एक पलीस वाला कह रहा है कि उपर से मारो और वो सीधा लोगों में वो लोग पहले ही तकलीफ में थे पहले ही लोगों को तकलीफ थी डिरेक्ट गोलियों मार रहे हैं लोगों के अंदर ये एक पलीस यानि कौनसी प्रोफेशनल पलीस ऐसी हरकत प्ख्टाइब करती है मैं यह उनीस साल हो गए हैं अब शरीफ ओको यह दोनों भाईयों ने उनीस साल पंजाब पे हुकोमत की है इमसे जादा शायद सिर्फ रिंजीत संग्न की है किसीने इतनी जादा हमती की पंजाब पे आज पुलीस का हाल देखें मैं चैलिंज करता हूं प्खतूनख़ा की पुलीस हमारी पहली बारिया चार साल हुए है मैं आपको ये दिखाता हूँ हमारे पास आपको भी फिगर्स देता हूँ कि हमारे जब 2014 और 2017 के अंदर ये ओफिशल फिगर्स है पुलीस की कोई जाके चेक कर से इमरांद खान के गुफतूको जारी है अभी आपको बताएं कि जैनब के वाले तसक्त मीडिया से गुफतूको कर रही है इस वाले पिछे करा लो अच्छा भाए तरिक परदे पिछे कर से लिए है लो एक चाम हुए पिर चोरियां 45 वीस द का मुई पिर जो गाड़ियां उठाके लेकि जाते थे 36 वीस द का मुई फिर जो एक्स्टॉर्शन यानि ये जो बता खुरी करते थे अठतर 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 फीसद कम एक्स्टॉर्शन हुई ये आपको मैं फिगर देता हूँ ये आप सारी अच्छा ये क्यों हुई हमने क्या किया मैं कुछ जादूगर नहीं हूँ हमने हमने किस को लेकि आए पंजब से आईजी लेकि आए ओखतूनखुआ आईजी नहीं ता पंजब का था नासर दूराणी को हम लेकि आए उनको हमने आईजी बनाया उनको पूरी पावर्ज दी मैंने उनको शोर किया और पर्वेस हटक ने किया कोई सियासी मुदाखलत पुलीस में नहीं होगी आपने कानून के मताबक चलना है जो मर्जी ना आपको इमरान खान कुछ कहेगा ना आपको पर्वेस हटक कुछ कहेगा ना कोई MN आपको कुछ कहेगा आपने सिर्फ जो आपको कानून कहता है उसके मताबक चले आज मैं ज़े फखर है पखतूनगवा की पुलीस को अगर आप नहीं जानते ज़रा जाके इन्वेस्टिगेशन करे लोगों से पूछें कि पहले पुलीस क्या थी आज क्या पुलीस इन्होंने जो बचाया है लोगों को वो जो एगरिकल्चर यूनिवरस्टिए में वोई कतले आम होनी थी जो के एपिएस में हुई पांच मिनट के अंदर पुलीस के कमांडो पहुंचे और उन्होंने लोगों को बचा लिया और लोग आज तारीफे करते हैं पुलीस की सड़क पे जाके लोग तारीफे करते हैं हم थोई बड़ा काम नहां किया कहने का ये मतलब है कि ये भी ठीक हो सकती है पंजाब की पलीस और ये इस के बजाए हवाम का कर रहे हैं पंजाब की पलीस अगर किसी का ख्याल है कि हमेशे ऐसी ऐसी नहीं है। इन्हों ने खिद पलीस को खराब किया है सारे जो अपॉइंट्मेंट्स होती है राइवंट्स होती है कोई इन मेरिट नहीं है गलत काम ये करवाते हैं पुलीस से इन्होंने शबाज शरीफ का वो केस है कि इसने पुलीस के जरीए लोग मरवाए हुए है एक्स्टा जूडिशल के लिंग करवाई हुए सब्साजार केस है ये शबाज शरीफ का इन्होंने अच्छा एसपीज का नाम लखा हुआ है इन्काउंटर स्पेशलिस्ट के पुलीस मुकाबले में मारते हैं लोगों को यानि इनकी तारीख है ये सीज़ की कि बजाए पुलीस को ये कानून पे चड़े खुद पुलीस इन्होंने तबाह की हुई है मेरे उपर मेरे उपर छे देशदगर्दी के मुकद्मे करवाए हुएं पुलीस से ये शब्कत के उपर मुकद्मे है असद के उपर मुकद्मे है वो शिरीन मजारी हो की थी उनके उपर मुकद्मे है हमें हमारे उपर देशित गर्दी के मुकद में करवाये हुएं पुलीस को इस्तमाल करते हैं गलत काम करवाने के लिए उन से मुखालफी इन को दबाने के लिए करते हैं मुझे एक बताएं चार साल में एक हमारे सियासी मुखालफ के खलाव हमने पर्चा करवाया हूँ पख्तूर्खवा में एक बता दें कि पुलीस ने किसी को पर जूटा केस किया हूँ हमारे रिवा मुखालिफ यहां सारों के अपर केसे हैं छे छे केसे हैं देशत करनी के मेरे उपर तो वो मुझे बताएं जब आप पुलीस से घलत काम तो वो कह रहे है जी उपर गोलिया मारा और वो डिरेक्टट्ली गोलिया मारे है लोगों को और यही मॉडल टाउन में हुआ तो मैं आज और यह जो, जो केसिज हुए है ये भी शफकत बिलकू ठीक है तहीं ये बार assurance केस था यї बार Venice केस था जिए लड़कियों को पकड़के उन سے ब annoying करने और इन वहां कीेस है भारती है यह लोगों की लड़की है, लोग डरेंगे, क्या गुजर रही होगी, वो माओं की जो के अपने बचे स्कूल जाते हैं, अब अच्छा, और इन में से के इतने बेहस हैं यह, इनके लोग इतने बेहस हैं, कहते हैं, जी माबाब को ध्यान रखना चाहिए बच्छों का, क्या कर करना है, कौन जमेदार है, और सबसे बड़ा ड्रामा शबाज शरीफ, जब आता है जी फलाने को मौतल कर दिया, अच्छा जी मैंने ये कर दिया, ये हाल था कि सुबा के साड़े चार बज़े गया, वहां कसूर, ये खादमे आला है, अगर खादमे आला था तो लोगों को क सामने पहले जाता, रात के अंधेरे में इसलिए गया है कि उसको पता है कि इसे लोगों ने क्या करनी थी वहां, लोग समझ बैटे हैं, हम पखतून खुआ में इसलाहत कर रहे हैं, और इसने क्या किया है, पंजाब पुलीस के इनकी वर्दियां बदल दी है, इसकी इसलाहत दोसे जाने पुसूर में नन्ही जैनप के वालिट मीडिया से गुफ्तकू कर रहे हैं, लेकन कोशी करें, किसी की मिलाग को, किसी की गाड़ी को, किसी की गार को, कुर नुक्सार नप जाएं, हमारा अमन जो ना, मारा इतियाई पुर अमन है, और यह ना हो, कि महरे पुर्ण अमन एतियाई में कुछ साथी नासर शामल हो जाएं, वो नुक्सान पजाएं इसको, और उसके जो महरा इतियाई यह तहरीक है, यह भी मितासर हो उसे, ब्रहाएं मेरी अपील है, आप लोगों से, कि आप लोग इसको पुर अमन अदास से, अप नासर शामल की तरफ से, उसका जो सरबरा बनाया गया है, वो इसका नाम है, ख़दा पक्ष्गोई, यह वो पता चला है, कि वो कादियानी है, मरदई है, हम उसका नाम कमेट्री के सरबरा उसको मुस्तर्द करते हैं, और हमारी यह अपील है, कि कमेट्री का सरबरा को यह मु सब्सक्राइब करें तो उसके हवाले से आप क्या करेंगी देखें वो स्ट्राइक हम तो पूरमन स्ट्राइक के हाग में हैं और उसके पर अगला सब्सक्राइब करेंगे फिल फोर उसके बारे में क्याना कुछ कबला दोगता है जो भी हमारा फूर्दे आ रहे हैं अप जब तश्रीफ लाएब वापस और यह साने का आपको पदा चला अपने पुलिस पे अत्म इत्माद किया आर्मी जो है वो सारा टेकवर करें और हमें इ इन्वेस्टिगेट करेंगी तो क्या आप इससे मुतमें हैं कि अभी आप आर्मी से ही ज्वाइब ज्यादा जो पुझे पदा चला के चीफ सब्सक्राइब को ने नुर्दा लिया है और चीफ आप आर्मी सावने मैं उन्से ज्यादा सैटिस्वाई हूं मुतमें हूं जो कमिटी बनाई है कि वो इन्शाला को अच्छार दर्दा निकलेगा यहां की पुलीस ने बच्ची किरना वही है और उसके बच्ची कैमें में ट्रेस हो गई है मुल्जम में ट्रेस हो गया लेकिन इन्हों ने उस पर कोई खातर का तेल चस्वी का मतारा नहीं किया मुल्जम इसको अगर वह आदमी मुवी में नहीं तरह थे उसकी ट्रेस हो रहा था चिनाती हो नहीं थी वह उसको देखें मीडिया का आईटी का तो रहा फ्रांस ही के वह उनको वह पूवी पेज़ देशको रिफाइन करते ताकि उसकी शिनात हो जाती और वह जिंदा पगड़ा उस पची की लाइफ स्केयर हो जादी लेकर उनों ने उस पर किसे किसम भी कोई दल्चस्पी का या उसो पर पेंड नहीं लिगी अभी जो पहले भी से पहला गैरा वाक्या बार भी जो वाक्या जो आपकी बेटी का है तो क्या पुलिस उन गैरा में भी इसी तरह नाइकली चंस इसी लाइफ दी तो आज यह वाक्या कोई कभी ना था उसका सदेबाब हो जाता कोई पर इपर सा सदात ही जाती लोगों की बच्ची आ महफूद हो जाती आज इतर यह सूर्द आला है लाका में के लोग इतने खौफ ज़दा है अपनी बच्चें को पार नकालने दे हमारी से जो गहर मेफूद हो गई हैं कि हम अपने जो फिकर माश यह उस सिलसले में जाएं अपने रोजी रोटी के लिए यह अपनी बच्चें को छोड़ के आए अदारों में तर्लीमी तारों में उनको ले गया है वो यह एक बहुत एक मुशकल फैसला बन गया लोगों के परिए उनके लिए बाहर निकल लेगा पज़ों के लिए मुशकल हो गया है उनकी इससे और बैह रहता हूं कि कोई नहीं को ऐसा लाहाँ अमल जरूर हो किया जाए यह जो जिन्सी तहरे कर दी है इसके लिए को आपना को फूर ही इससा कुर संदेश लाव गया जाए यह जा नन्ही कली जैनब के वालिट मीडिया से गुफटगू कर रहे थे उनका कहना था कि मुझाहरीन पुर अम्न रहे हमारा इहतजास पुर अम्न है दूसरे जाने प्रेमें तरही के इंसाफ इमरान खान की प्रेस कांफरेंस जारी है देखे जी अवाम का इतिमाद एदारों पे खत्म हो गया है सुप्रीम कोर्ट ने जब हेरिंग हो रही थी पैनमा की सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट ने का कि सारे एदारे मफलूज हो चुके हैं सिर्फ दो एदारे तो रह गे थे जिनको आज नवाज श्रीफ अटैक कर रहे हैं और जो कह रहे हैं कि मैं मुझी बिरुमान बन सकता हूँ वो दो एदारे कौन से रह गए एक सुप्रीम कोड रह गए दूसरा फौज बागी तो एदारों का हाल आपने देख लिया के रात जब लोगों को यदारों के पास वो तो इदारों को मानते है कोई नहीं है अब उन्हें तो पता है कि इदारों के अंदर ने वो लोक भरे हुए हैं जिनको ना एहलियत है वो कर्ठ लोग हैं सारे सिस्टम जब सिस्टम के उपर आपको इतमाद उड़ जाते हैं तब लोग पर जाके तोड़ फोड़ करते हैं तब नवाज शरीफ कह रहे हैं कि मुझीब और रिमान बागी नहीं था इतने जखम मुझे ना दो कि वो नोबत आये इसको देने हैं मियाथ साब और ऐसी नोबत है और दूसरा जल्दी एलेक्शन की आपने मतालबा किया था कोई कंसर्टेशन हो रही है इसका देखे नवाज शरीफ नवाज शरीफ पहले तो मुझीब और रिमान है यह नहीं क्योंकि मुझीब और रिमान को क मुझे तो लग रहा है कि हिंदुस्तान को पेगाम दे रहा है कुछ क्योंकि यह मुझीब और रिमान किस तरह बन सकता है इसको एक अदालत ने तीन सो अरब रुपए के करप्शन में पकड़ लिया है और इसे जवाब मांग रहे हैं और यह मुझीब और बन रहा है यह सिर करा ता मरियम नवास वो एक्षन लाट सकती है लहाजा इसका मकसद सरफ एक है कि किसी ना किसी तरह पाकिस्तान का नजाम तबाह हो जाए किसी ना किसी तरह यह बच जाए मनी लॉंडरिंग की किन्वेक्शन से ताकि वो जो तीन सो अरब रुपया बाहर रखा हुए वो आगे जो आप यह बताएं कि यह सिक्सा आगे चलेगा और अस्कीफों की बड़ी बात हो रही है कि अगले महीने में अस्कीफे आने जाने शुरू हो जाएंगे आप इसके बारे में देखें मैं तो पहले दिन से आपको कह रहा हूँ कि जब एक मुल्क के अंदर जब एक हक इक मुल्क के सबसे बड़े मुजरिम की चुरी बचाना जब क्रमण्ट की और फंक्शनिंग हाते है जब हमें भार से दमकियां मिलती है जब हमें टरंप यह कहता है पाकेस्तान को जलील करता है कि जो काम ने सबसे ώदा अमरीका की जंग में अपने लोग मरवाए सबसे उसी को जलील करता है और प्राइम मिनस्टर के मूँ से चूं भी नहीं निकलती जो सिटिक प्राइम मिनस्टर है पाकिस्तान को अर्ली इलेक्शन्स चाहिए है इसका सिर्फ एक रास्ता है डेमोक्राटिक एक रास्ता है इससे निकलने का अर्ली इलेक्शन्स करवाएं और सिंबॉलिकली आप जाएंगे उनके साथ हैड्रास करेंगे धार यक्जति या पंजाब होकुमत के खाथ में तक आप खड़े होगे तूसरा इस वक्त इश्यू है जैनब इस वक्त कौम एक सबस्दमे में हैं हमारा काम कौम को बताना कि ये जो हुआ है इस से बाकी जैनब टाइप इंसिडनेट ना हो इस मुलक में हमने और लोगों की बच्चियों को कैसे बचाना है बच्चों को कैसे बचाना है मैं आपके सामने वो तजवीज दे रहा हूं इसलिए मैं इसी सब्जेक्ट पे ज्यादा बात करन चाहता हूं ये हो सकता है हमने थाबत किया है पक्तूल खुआ में हमने थाबत किया है कि जज़ सूबे में साथ साथ पुलीस वाले मारे गए थे जदर सबसे ज्यादा दैश्ट गर्दी और तबाई थी जदर लोग छोड़ छोड़ के इसलामबाद में आ रहे थे पैसे वा इसका मतलब कि अगर ये पंजाब में भी हम पुलीस रिफॉर्म्स कर लें पुलीस को वोई प्रोफेशनल बना दें जिस तरह की पक्तूनख़ा की है तो औरों के लोग बच सकते हैं इन्होंने पुलीस तबा की हुई है पुलिटिसाइज करके तो मेरा असल असल आज प्रे पुलीस चाहिए हमें आई बी ऐसी चाहिए इंटेलिजन्स ब्योरो जो के पॉलिटिशन्स के ना पीछे पिरे कोई हमें ना ब्लैक मेल करने की कोशिश करे उसका काम होना चाहिए कि ये जिस तरह जब इन्हें पता था कि बारा लोग वहां बारा बचियां कतल हो चुकी हैं चंद महिनों में तो क्या इंटेलिजन्स ब्योरो का क्या काम नहीं था कि वो जाके पता चलवाते क्या उनका काम ये है कि जराब इमरान खान वो या वो जो दूसरे वो जो एमेने जानून ली कि उनके उपर ब्लैक मेल करने के लिए चीज़े रखी जाएं यानि मैं ये गलत एफाई यार्स कटवाने के लिए अगर उन अदारों को आप प्रोफेशनल बना दे हैं जो हमने मुझे फखर से मैं कहता हूँ के पी में जो हमने किया है तो ये आगे लोगों की बच्चों की जान और माल की हिफाज़त हो सकती है किसे हैं जैनब के वालत ने जैनब के वालत कर दिया है और आप इस पर एक स्वाम बहुत हो इसमें इसकी तो है सजा मौत इसके तो सजाई मौत इसके तो कानून है इसका चाहादर सब्सक्राद करदे़ पहर बार्द में इसका अलामती शर्कत होगी ही यहां वो सोहिछ चोगी है जिसमें बाद की कि फुल फ्लेज जाएंगे क्योंकि एपिसी में मुतालबा था लाना सनावला और शबाश भाश भी पहुंचा हाएंगे देखे अठारा तारीक को इंशालला तारीक इंसाफ की आपको पता है कि किसी के पा मौडल टाउन में जस तरह पुलीस ने कतले आम की थी अगर उनके उपर एक्शन लिया होता ना पुलीस उसके बाद ना इस तरह कल कतल करती और फिर पुलीस के अंदर रिफॉर्म्स होती ही क्योंकि कोई चेक करता कि कैसे हैं पुलीस नहते लोगों गोलिया मार सकती है तो एक मेंट सुनो इसलिए मैं सारों को दावत दे रहा हूँ अठारों को मैं भरपूर तरीके से शर्कत करूँगा चेमिन तरही के अंसाफ इमरान खान बनिगाला में प्रेस कान्फरेंस कर रहे थे इस मौके पर उनका कहना था कि लोगों का पंजाब हकूमत और पॉलिस से एतमाद उट किया है साथ साथ उन्होंने एहतजाजी तहरीक में भरपूर शर्कत का ऐलान कर दिया कर यहेद कर दो, और चूबापी है